कंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्सान हुआ कंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया वे अपने आपको शासक मानते रहें और जनता जनारदन को हमेशा कबंतर आखते गए छोटा आखते गए अधनियतिक जी देश के नागरीकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोलते हूँ उनको जड़ा चूबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल कीले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हें ने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की युरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं कि नहरू जी लाल के लिए से बोल रहे हैं यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौम है कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अकड़ से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं कि यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रति सोच थी कि बारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कमक्र के लोग होते हैं और आधनी अद्दक जी इंद्रा जी की सोच भी उससे जादा अलग नहीं थी इंद्रा जी ने जो लाल के लिए से लाल के लिए से पंदरा अगस को कहा था लाल के लिए से पंदरा अगस को इंद्रा जी ने कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तृष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखते के लगता है कि इंद्रा जी भले देश के लोगों का आकलन सही न कर प्आए लेकिन कॉंग्रेस का एक दम सटी का आकलन हो है की आखा कॉंग्रेस के शही परिबार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसाही समचते थे के मीशे मैं सही हो झाल